Hello everyone and welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो हम सभी जानेंगे हाल ही में ministry of defence government of India के द्वारा इंडियन आर्मी के लिए एक वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। ये है Embarkation हेडक्वार्टर्स के लिए। यदि आप सभी ऑल इंडिया में किसी भी स्टेट से हैं, यदि अप्लीकेबल या अवेलेबल हैं इस वैकेंसी के लिए, तो आप सभी ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम सभी जानेंगे संपूर्ण वैकेंसी डिटेल्स के लिए आपको फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, डाक टिकट कैसे चिपकाना होगा, साथ ही साथ आप सभी को कौन सी पोस्ट करनी होगी, साधारण स्पीड या रजिस्टर्ड पोस्ट कौन सी अच्छी होगी आप सभी के लिए। तो आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन अपडेट आप तक बहुत ही जल्द आसानी से पहुंच सके। तो वन बाई वन हम सभी के बारे में जानेंगे। तो नेम ऑफ पोस्ट आपका जो फर्स्ट है स्टेनो ग्रेड के लिए है, ये आप सभी देख सकते हैं। इसके लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज टू हैं। और बात करें कैटेगरी वाइज तो ये अनरिजर्व के लिए आपकी वन है, ओबीसी के लिए वन है। स्केल ऑफ पे की बात करें तो ये पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये रहने वाला है। एज लिमिट की बात करें तो ये सभी के लिए अठारह से पच्चीस साल रहने वाला है। बात कर लेते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन, ये आपका टेन प्लस टू यानी कक्षा बारह पास आउट होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से। नेक्स्ट है आप सभी का एलडीसी, तो एलडीसी के लिए आपका जो है ये क्या होगा, इसमें नंबर ऑफ पोस्ट है थर्टीन और कैटेगरी वाइज आप सभी देख सकते हैं। आपके लिए जो है मैं आप सभी को नोटिफिकेशन की लिंक और ऑफलाइन फॉर्म ये आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जा कर के देख सकते हैं। लेवल पे की बात करें तो ये आप सभी देख सकते हैं। और अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की तो ये भी कक्षा बारह पास आउट होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से। नेक्स्ट है आप सभी का टेली क्लर्क, तो इसके लिए आप सभी को क्या है टोटल नंबर ऑफ पोस्ट टेन है और आप ये कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख सकते हैं। बात करें एजेंशियल क्वालिफिकेशन की तो हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए। नेक्स्ट आप सभी देख सकते हैं सेकंड नंबर में दिया है डिजायरेबल, यानी तीन साल का एक्सपीरियंस शिपिंग वर्क में होना चाहिए। ये डिजायरेबल है, मीन यदि आप सभी के पास है तो आप सभी उसकी फ़ोटोकॉपी लगा सकते हैं, यदि नहीं है तब भी कोई बात नहीं है। ओके, नेक्स्ट हम सभी देख सकते हैं ये है कुक के लिए, तो कुक के लिए आपकी नंबर ऑफ पोस्ट है टू और आप सभी देख सकते हैं हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से। अगर हम बात करें एम टी एस के लिए यानी सफाई वाला के लिए, तो इसमें आप सभी का हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से। और इसमें भी आपका डिजायरेबल है, यानी आपके पास एक्सपीरियंस है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, आप फॉर्म के लिए अप्लीकेबल हैं। अगर हम बात करें असिस्टेंट अकाउंट की तो इसमें आप सभी देख सकते हैं बी कॉम होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, तीन साल का एक्सपीरियंस यदि है तो आप सभी लगा सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, आप बी कॉम हैं तब भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है आप सभी की एम टी एस, तो एम टी एस के लिए आप सभी को होना क्या चाहिए, हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय से, एक्सपीरियंस है तो भी ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं।
एम टी एस मैसेंजर के लिए भी हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए। अगर हम नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें तो ये है आप सभी का कारपेंटर। तो कारपेंटर के लिए आप सभी को क्या है, हाई हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए और आप, आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। रेगुलर लेबर के लिए तो इसके लिए भी आपको हाई स्कूल पास आउट होना चाहिए। तो आप सभी इनमें से जिसके लिए भी अप्लीकेबल हैं, अवेलेबल हैं, ऑफलाइन आवेदन कैसे करेंगे और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे वो हम आगे देखेंगे। बात कर लेते हैं सबसे पहले एज लिमिट एंड रिलैक्सेशन की। तो यदि आप सभी S C S T O B C candidate हैं तो आप सभी एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स का, ओ बी सी के लिए थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन होगा। ओके, अब बात कर लेते हैं यदि पी डब्ल्यू डी यानी दिव्यांग हैं तो अनरिजर्व के लिए आपको दस साल का क्या रिलैक्सेशन मिलने वाला है, ओ बी सी के लिए थर्टीन ईयर्स का और आप एस सी एस टी हैं तो फिफ्टीन ईयर्स का होगा। यदि ई एक्स सर्विसमैन है तो आपका जो डिडक्टेड यानी जो डिडक्टेड डेट है उससे आपको मैक्सिमम यानी मोर देन थ्री इयर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तभी आप सभी ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट है आप सभी का, यदि आप सभी डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं तो आप और एस सी एस टी हैं तो आप सभी को क्या है चालीस से पैंतालीस साल होनी चाहिए एज मैक्सिमम। नेक्स्ट है आप सभी जो आप सभी का ज़्यादा क्वेश्चंस रहता है प्लेस ऑफ पोस्टिंग के बारे में, तो ये आपका मुंबई रहने वाला है। सबसे पहली पोस्टिंग मुंबई होगी। स्क्रीनिंग ऑफ एप्लीकेशन की, तो ये मैक्सिमम स्टूडेंट्स का क्वेश्चन रहता है स्क्रीनिंग ऑफ द एप्लीकेशन. तो screening of the application according to number of जो आपके सबमिट होते हैं, जितने सारे एप्लीकेशंस आते हैं उनके अनुसार होता है। यदि नंबर ऑफ एप्लीकेशन ज़्यादा होते हैं यानी ज़्यादा फॉर्म पड़ जाते हैं तो उसमें आप सभी का पर तो ये आपका हाई परसेंटेज लिया जाता है, जितना ज़्यादा हाई परसेंटेज होगा उतना बुलाया जाता है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड टू, तो डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड होने वाले हैं वो आपका हाई स्कूल पास आउट मांगा गया है, यानी हाई स्कूल आपका होना चाहिए, ये मिनिमम आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। बर्थ सर्टिफिकेट मीन आपका हाई स्कूल सर्टिफिकेट ही काम आ जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट यदि एस सी एस टी या ओ बी सी है तो आप कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे, ये आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो आपका मांगा गया है वही लगा देंगे, यदि हाई स्कूल है तो इससे ही हो जाएगा। यदि आप एल डी सी के लिए भर रहे हैं या अकाउंटेंट के लिए तो एल डी सी के लिए आपका टेन प्लस टू है और अकाउंटेंट के लिए आप सभी का क्या है बी कॉम होना चाहिए। और साथ ही साथ आपको दो साबुत लिफाफे लगाने हैं, ये पाँच रुपये के पोस्टल स्टैम्प के साथ होने चाहिए। दो लेटेस्ट फोटोग्राफ आपके होने चाहिए, ये होने चाहिए क्या पासपोर्ट साइज़ के, और एन ओ सी होना चाहिए। यदि आप सभी गवर्नमेंट सर्वेंट हैं यानी गवर्नमेंट सर्वेंट हैं तो एन ओ सी आपको लगाना होगा। यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो फोटोकॉपी ऑफ डिस्चार्ज बुक आपको साथ में सबमिट करना होगा। आप कैसे सबमिट करना होगा इन सभी डॉक्यूमेंट्स को और फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा, इन सभी के बारे में जानेंगे। इससे पहले हम आप सभी को बता दें लास्ट डेट क्या होगी। तो ये लास्ट डेट है जो फॉर्म फिलअप करने से यानी फॉर्म फिलअप करने की डेट है पाँच दो दो हज़ार बाईस और लास्ट डेट जो आपकी होने वाली है ये आपकी होगी सात दो दो हज़ार बाईस। कितनी हो जाएगी? सात दो दो हज़ार बाईस, यानी नियर अबाउट एक महीने का टाइम होगा। तो आप सभी को मतलब जल्दी से जल्दी आई थिंक अट्ठाईस तारीख तक फॉर्म को सबमिट कर देना होगा, क्योंकि ये मुंबई जाएगा। तो आई थिंक ये आप सभी का कम से कम चार से पाँच दिन ऑफलाइन आवेदन में लग जाता है। अब बात कर लेते हैं।
सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन की, तो एप्लीकेशन को कैसे फिलअप करना है। ओके सो फ्रेंड्स, आप सभी ये देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्मेट है। एप्लीकेशन फॉर्मेट में फर्स्ट नंबर है आप सभी का पोस्ट अप्लाइड फॉर, मैंने एलडीसी के लिए किया है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। देन आप सभी का नेम इन ब्लॉक लेटर्स, अपना नाम फिल करना है, फादर्स नेम फिल करना है, मदर्स नेम, और यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। यहाँ पे आपको लास्ट डेट से अपनी डेट ऑफ बर्थ को घटा देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे काउंट करके लिखा हुआ है। ये लास्ट डेट है आपकी, यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ है। काउंट करने के बाद हमारा है तेईस साल आठ महीने और चार दिन, तो यहाँ पे मैंने फिल कर दिया है। आप सबको भी फिल कर देना है अपनी डेट ऑफ बर्थ से। यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो भी है आपकी टेंथ या ट्वेल्थ यहाँ पे फिल कर देना होगा। मैं एलडीसी के लिए कर रहा हूँ तो यहाँ पे ट्वेल्थ मांगा गया है तो मैंने ट्वेल्थ कर दिया है। देन है आप सभी का कैटेगरी, यानी जो भी कैटेगरी हो ओबीसी, एससी, एसटी या अनरिजर्व आपको करना है। मैंने यहाँ अनरिजर्व है, अनरिजर्व कर दिया है। कैटेगरी फॉर विच अप्लाइड, यानी ये जो पोस्ट है ये अनरिजर्व की पोस्ट है, इसलिए मैंने यहाँ अनरिजर्व कर दिया है। यदि आप सभी ओबीसी होते अनरिजर्व के लिए अप्लाई करते हो तो यहाँ पे अनरिजर्व कर देते। ओके, यहाँ पे आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस, यानी आपका जहाँ एडमिट कार्ड आएगा वहाँ का आप सभी को यहाँ पे पता लिख देना होगा, गांव का नाम या कॉलोनी का नाम, पोस्ट, और यहाँ पे आप सभी को डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन कोड नंबर। वैसे ही सेम टू सेम यहाँ भी लिख देंगे यदि आप सभी का correspondence permanent same to same है, जैसा कि मेरा सेम है तो मैंने लिख दिया है। यहाँ पे आप सभी को डेट फिल करनी होगी जिस दिन आप सभी फॉर्म को फिल करेंगे, और यहाँ पे आप सभी को प्लेस फिल करना होगा जहाँ से आपको फिल, फिल किए हैं। यहाँ पे आप सभी को अपना सिग्नेचर करना होगा जैसा कि मैंने किया है, और आप सभी को अपने फोटोग्राफ्स पे सिग्नेचर कर देना होगा। ओके, अब बात कर लेते हैं जो आप सभी को डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे। इनमें आप सभी का, यदि आप सभी ओबीसी या एससी एसटी हैं, कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होगा और आईडी लगानी होगी। टेंथ ट्वेल्थ में जो आपका मैंडेटरी यानी जो मांगा गया है वो आपको लगा देना होगा, और साथ ही साथ आप सभी को टू सेल्फ एड्रेस इन्वलप्स लगाने होंगे आर एस पाँच के टिकट के साथ में। ओके, बात कर लेते हैं नेक्स्ट है two latest colour passport size photo भी लगाने होंगे, और ये पासपोर्ट साइज आपको लेटेस्ट होने चाहिए, mean near about three month के अंडर के। और एनओसी आपको लगाना होगा यदि आप सभी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के सर्वर हैं तो एनओसी लगाना होगा। यदि आप सभी ई एक्स सर्विसमैन हैं तो photo copy of discharge book ये लगाना होगा। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जैसे लगाया है, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है और ये आपका हाई स्कूल सर्टिफिकेट है। यहाँ पे आपको ज़रूर सिग्नेचर कर देना होगा अपने फोटोग्राफ्स के, आधा ऊपर होना चाहिए आधा बाहर। नीचे आपको लिखना है सेल्फ अटेस्टेड। देन आपको, अ, ट्वेल्थ का लगा देना है यदि आप सभी में मांगा गया है, कंपलसरी है तो। देन आपको अपना आधार कार्ड लगाना है। यदि आप सभी के पास कोई एक्सपीरियंस है इसके बाद लगा सकते हैं। ओके, तो ये हमने कर लिया है। अब स्वापत लिफाफे की बात करते हैं तो ये आपका स्वापता लिफाफा होगा, यानी आपको भी ऐसे फिल कर देना होगा। स्वापत लिफाफे में करना क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको टू लिख के अपना नाम, सनाब, address, post, state, pin code और mobile number same to same दोनों में फिल करना होगा। पाँच रुपये का आपको स्टैम्प टिकट या ये आपको अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस से मिल सकता है। ओके, तो ये आपको लगा देना होगा। लगाने के बाद जो आपका एक एप्लीकेशन फॉर्म होगा जिनमें इन सभी को आ, अंदर डालेंगे जिनके, तो ये है वो। यहाँ पे आपको लिखना होगा application for the post of LDC, यानी जिसके लिए आप कर रहे हैं वो आप करेंगे। जैसे मैंने एलडीसी के लिए कर रहा हूँ तो एलडीसी मैंने कर दिया है। यहाँ पे फ्रॉम है, नेम, सनाब, address, post, state, pin code number और मोबाइल नंबर ज़रूर आपको करना है जिससे कोई दिक्कत ना हो। और यहाँ पे आपको टू जहाँ के लिए भेज रहे हैं हम सभी, वो आपको एड्रेस फिल कर देना है। यही एड्रेस है जो आपका नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। ओके, अब आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म और जितने सारे डॉक्यूमेंट्स हैं इनको ऐसे सिंपली मोड़ लेना होगा। ओके, ऐसे मोड़ लिया जैसे मैंने। और ये जो दोनों स्वागत लिफाफे हैं, पाँच पाँच के स्टैंप लगे हुए हैं, इनको भी ऐसे आप सभी ऐसे मोड़ के ऐसे रख लेंगे। ऐसे रखने के बाद आप सभी को करना क्या होगा, ये जो बड़ा वाला लिफाफा है ना, इसी के अंदर आप सभी को फिल कर देना होगा। और साथ ही साथ आप सभी को दो फोटोग्राफ्स, ये जैसे मेरे दो फोटोग्राफ्स हैं ऐसे आपको दो फोटोग्राफ्स लेने होंगे। पीछे अपना नाम लिख देना होगा। नाम लिखने के बाद इनको आपको अंदर लिफाफे के डाल देना होगा। तो ये जो बड़ा वाला लिफाफा है इसमें हम स्वापते लिफाफा, यानी ये स्वापता लिफाफा है जिसमें हम पाँच पाँच का टिकट लेके आए हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स को ऐसे फिल कर देंगे। आपको भी ऐसे अंदर सबमिट कर देना है। और साथ ही आपको अपने दोनों फ़ोटोग्राफ्स जो मैंने बताई इनको भी इसी के अंदर डाल देना है। डालने के बाद आप सभी को करना क्या है, ये जो आपका ऊपर वाला लिफाफा है इसमें भी आप सभी को चाहे तो यहाँ पे मीन यहीं पे आपको क्या कर देना होगा, एक दस रुपये का डाक टिकट लगा देना होगा। और जो आपको पोस्ट करनी होगी ये आपको साधारण पोस्ट करनी होगी। अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस से आप सभी साधारण पोस्ट कर दीजिएगा। रजिस्टर्ड या आ, आपको स्पीड पोस्ट नहीं करना होगा। ओके, यदि आप सभी को वीडियो को लेके कोई भी डाउट है तो आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अपने डाउट को आउट कर सकते हैं। Thank you for watching me.